कहिए कैसे हैं आप? बिना डरे बात कैसे करें, क्या करें क्या ना करें। देखिए, जहां कुछ लोग तो बहुत स्मार्टली बात करते हैं, एकदम कॉन्फिडेंटली, खट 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 करके, मतलब फटाफट फटाफट बहुत अच्छे से बात करते हैं, वहीं कुछ लोग बात करते वक्त डरते हैं, हेजिटेट करते हैं, वो बात करते वक्त नर्वस हो जाते हैं। मतलब जैसे होता है ना, हार्ट बीट बहुत फास्ट हो गई और मुंह सूख गया, ऐसे मतलब इस तरह की इस तरह की जो उनकी बॉडी लैंग्वेज होती है, मतलब नहीं कर पाते। तो इसकी क्या वजह लगती है आपको, मतलब रीजंस क्या हो सकते हैं, ऐसा क्यों करते हैं? तो देखिए, जहाँ तक रीजंस की बात है ना, दो सॉलिड रीजंस हैं इसके। इस तरह से जब हम करते हैं क्या क्या, एक तो ना हमें कॉम्प्लेक्स होता है किसी भी तरह की हीन भावना, तो हम अच्छे से किसी से बात नहीं कर पाते, मतलब बात करते वक्त डरते हैं, घबरा जाते हैं, नर्वस हो जाते हैं। या फिर हम ना कंपैरिजन करते हैं दूसरों के साथ, देखो वो कैसा, वो इतना अच्छा, मैं कहाँ, वो कहाँ, मतलब इस तरह से। फिर क्या होता है, जो हमारा कॉन्फिडेंस लेवल होता है ना, वो एकदम ज़ीरो हो जाता है, मतलब बिल्कुल फर्श पे गिर जाता है कॉन्फिडेंस हमारा, मतलब हम इतने नर्वस, इतने घबरा जाते हैं। तो क्या करें, डर को कैसे दूर करें, क्या करें क्या ना करें, आज की वीडियो इसी बारे में। सबसे पहले तो देखिए, ये डर अगर दूर करना है ना, तो हमें वजह पता लगानी होगी। मतलब हमें रीज़न ही नहीं पता होगा तो कैसे डर दूर करेंगे। तो वजह क्या हो सकती है? जैसे एक लड़की है, उसकी अभी तक स्कूलिंग गांव में हुई है, अब वो शहर आ गई पढ़ने। अच्छा, शहर में वो देख रही है लड़कियां कितनी स्मार्टली बात कर रही हैं और इंग्लिश में भी कर रही हैं, है ना, और बहुत कॉन्फिडेंटली कर रही हैं। उसको ये लग रहा है कि अरे देखो कितनी अच्छे से बात कर रही है, मेरे को तो आती नहीं है, और ख़ासकर ये तो इंग्लिश बोल रही है, ये तो मुझे आती नहीं है। तो वो ना चुप सी हो गई, मतलब एक डर सा बैठ गया कि मैं कैसे बात करूँगी इनके आगे। या एक लड़का है, उसका कद बहुत छोटा है, तो उसको ये लगता है कि जब भी मैं किसी से बात करूंगा वो मेरा मजाक उड़ाएंगे, मेरे ऊपर हंसेंगे, तो एकदम चुप सा हो गया, अब वो बात ही नहीं करता। या फिर जैसे एक परिवार में दो बहुएं हैं, एक तो बहुत सुंदर है, दूसरी सुंदर नहीं है, तो उसको कॉम्प्लेक्स आ गया, वो किसी के आगे जाती नहीं है, जाती नहीं है, बात भी नहीं करती, तो अलग थलग रहती है। तो ये रीज़न। तो आपको पता है एक बात, हम ना बाहर की चुनौतियों से उतने नहीं घबराते जितनी हम अपने अंदर की कमज़ोरियों से हार जाते हैं। और हमारे अंदर की सबसे बड़ी कमज़ोरी पता है क्या है? ये जो कॉम्प्लेक्स आ गया ना, हीन भावना, बहुत गलत है, बहुत गलत है। इसको तो हमें ना, मतलब डर से अगर जीतना है, डर को काबू करना है ना, तो इसको तो निकाल के बाहर फेंकना पड़ेगा। ये किस लिए बिठा रखा है ये हीन भावना, ये कॉम्प्लेक्स? आप ये मान के चलिए कि ये जो फीलिंग्स आती हैं ना, आप अकेले नहीं हैं ऐसी दुनिया में, मतलब इस तरह की प्रॉब्लम प्रॉब्लम ही कहूँगी मैं, कितने लोग फेस कर रहे हैं, कितने लोग फेस कर रहे हैं। मतलब तो घबराना किस लिए, आप अकेले नहीं हैं। मतलब ये जो कद छोटा है, एक अकेली दुनिया में आपका ही नहीं है कद छोटा। आप गांव से शहर आई हैं, आप अकेली नहीं हैं, बहुत बहुत दुनिया है ऐसी। तो मतलब एकदम कॉन्फिडेंटली, ऐसे घबराना नहीं है। मतलब इस तरह की जब सिचुएशन आती है ना, क्या करना है। देखिए अब मैं आ रही हूँ कि इस तरह की बात हो तो मन में क्या सोचना है। सोचना है कि कंप्लीट कोई नहीं है, प्लस माइनस पॉइंट्स हर एक में होते हैं, परफेक्ट कोई भी नहीं होता। हाँ ठीक है, अगर मेरे में सुधार की गुंजाइश है तो मैं ज़रूर सुधार करूँगा या ज़रूर सुधार करूँगी। हाँ अगर नहीं है, अगर कोई चीज़ हम सुधार ही नहीं सकते, मान लीजिए कद छोटा है, वो कैसे सुधारेगा, तो उस चीज़ को एक्सेप्ट करके मूव ऑन करना चाहिए। देखिए एक जगह अगर हम स्टक हो गए ना, रुक गए ना, ठहर गए ना, अगर एक जगह पानी भी खड़ा हो ना तो उसमें स्मेल आनी शुरू हो जाती है। तो रुकना तो है ही नहीं ना हमें, हमें बेहतर रहना, एक्सेप्ट कर लिया और ठीक है, अरे क्या हो गया, कोई बहुत बड़ा इशू थोड़ी ना है, मैं और चीज़ें इंप्रूव करूँगा और चीज़ें ठीक करूँगा। मतलब खुद को ना चैलेंज देना है। देखिए जो खुद को चैलेंज देते हैं ना वो ही खुद को चेंज करते हैं। भाई ये जो नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं मेरे अंदर, मैं इस तरह का, मैं इस तरह का, इसको मैंने हावी नहीं होने देना, अपने आप से ये बात करनी है। इसको मैंने बिल्कुल भी अपने ऊपर हावी नहीं होने देना, मैंने चैलेंज लेना है और इसको ठीक करके दिखाना है। और इसके लिए मुझे क्या करना है, मुझे खूब मेहनत करनी है, मतलब प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस क्या करनी है, बोलने की प्रैक्टिस। चाहे मैं शीशे के आगे बोलूँ, चाहे मैं वीडियो रिकॉर्डिंग करके बोलूँ, चाहे मैं अपनी कोई फैमिली मेम्बर या फ्रेंड सर्कल में, मतलब जो मेरा बहुत खास है उसके सामने मैं बोलने की प्रैक्टिस करूँ। मैं क्यों घबरा जाता हूँ या मैं क्यों घबरा जाती हूँ। कई बार ना बहुत दुख होता है, मतलब अच्छे खासे हैं, इतना पोटेंशियल है, इतना कुछ कर सकते हैं, और इस तरह के नेगेटिव थॉट्स आ जाते हैं ना और पीछे हट जाते हैं। तो समझ लीजिए लाइफ को ही ना अपने ताला लगा दिया। बहुत दुख होता है, बहुत दुख होता है। देखिए मैं ना एक बात अपनी वीडियोस में ना बहुत बार कहती हूँ, और वो मैं जानबूझ के कहती हूँ ताकि आपके दिमाग में भी अच्छी तरह बैठ जाए। वो ये कि अगर आपने सूरज को देखा है तो आपने ईश्वर का बल देखा है, अगर आपने चांद को देखा है तो आपने ईश्वर की सुंदरता देखी है, और अगर आपने खुद को आईने में देखा है ना तो यकीन मानिए ईश्वर की अनमोल संरचना है आप। One and only piece, unique है, देखा है कोई दुनिया में अपने जैसा। तो जब ईश्वर ने हमें यूनिक बनाया तो हम क्यों नहीं उसको साबित करते, कुछ तो करें। और हम तो क्या है, बात करने से डरते हैं, ये तो बिल्कुल ही अजीब बात है। ये जो डर, ये कॉम्प्लेक्स है ना, निकाल के फेंक दीजिए। देखिए माना कि पीपल और बरगद जैसा विशाल नहीं हूं मैं, हाँ ठीक है इतना नहीं हूँ, पर गमले में लगने वाली तुलसी भी किसी से कम होती है क्या? सोच लीजिए।
अपनी वैल्यू बनाइए, इम्पोर्टेंस बनाइए अपनी। और आप हैं, यूनिक हैं, तो किस लिए? इन चीज़ों से बाहर निकल आइए, और निकल के आना ही पड़ेगा अगर आपको अपनी ज़िंदगी बेहतर बनानी है तो। मत स्टक हो जाइए, मत अटके रहिए। दुख होता है, बहुत महसूस होता है। अब बात आती है कि क्या ना करें। ये जो मैंने बताया ये तो करना है, क्या ना करें। देखिए, सबसे पहले तो ना बिना होमवर्क किए बात नहीं करनी किसी से। पहले होमवर्क कर लीजिए, मन ही मन। होमवर्क मतलब ये नहीं कि कॉपी पेन लेके मेंटली प्रिपेयर होना है कि मैंने इससे बात करनी है और क्या बात करनी है, किस तरह से बात करनी है, कितनी देर करनी है। ये, ये चीज़ अगर आप मेंटली प्रिपेयर होंगे ना, यकीन मानिए आप बहुत अच्छे से बात कर पाएंगे। समझ रहे हैं आप इस बात को? मतलब खुद को पहले मेंटली प्रिपेयर करना है और इसके लिए ये सोचना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर दूसरी बात, जब बात कर रहे हैं ना हम तो एकदम रिलैक्स होके, मतलब बॉडी लैंग्वेज एकदम रिलैक्स रखनी है, ढीली छोड़नी है। कई बार क्या होता है, हम बात कर रहे होते हैं, हम तन जाते हैं, मतलब जैसे हमारी मसल्स हैं एकदम तन जाएंगी, एकदम अच्छा नहीं लगता। मतलब इससे क्या होता है कि सामने वाले को साफ-साफ पता लग जाता है कि ये जो है ना ये नर्वस हो रहा है, ये जो है ना ये घबरा रहा है। तो हम किसी को मौका क्यों दें, क्यों नहीं हम रिलैक्स होके बात कर रहे हैं। रिलैक्स कब होंगे, हमने होमवर्क किया होगा, है ना। अच्छा, ये भी नहीं होना चाहिए कि मुझे नहीं डर लगता, नहीं नहीं ऐसा कोई नहीं है, मैं नहीं हेजिटेट करता। और एक आदमी क्या करता है, दो तीन दोस्त उसके बात कर रहे हैं, उनके बीच में जाके उनकी मतलब बात काट के अपनी बात शुरू कर दी। ये चीज़ तो बिल्कुल ही नहीं करनी। मतलब ये जो ओवर स्मार्टनेस है ये चीज़ नहीं दिखानी, बीच में बात बिल्कुल नहीं काटनी, ये अच्छा नहीं लगता। इससे हमारा जो इम्प्रेशन है वो और ख़राब होगा और डाउन होगा। ये चीज़ तो बिल्कुल ही नहीं करनी। फिर चौथी बात जो नहीं करनी, खुद पे फोकस नहीं रखना जब हम बात कर रहे हैं। मैं ठीक तो लग रहा हूँ ना, मैं सुंदर तो लग रही हूँ ना, मतलब इस तरह का फोकस अपने ऊपर नहीं, इस चीज़ पर फोकस रखना है कि जो मैं बात कर रहा हूँ सामने वाला अच्छे से सुन रहा है, सामने वाला अच्छे से रिएक्ट कर रहा है, वो रिस्पॉन्ड तो कर रहा है ना। मतलब इस चीज़ पर मैं ठीक से बात कर रहा हूँ, इस चीज़ पे नहीं, सामने वाला कितना रिस्पॉन्स दे रहा है मेरी बात का, इस चीज़ पर फोकस रखना। और पांचवी बात, जब भी जब भी बात करें ना, कभी भी किसी की बुराई, चुगली, कुछ भी नेगेटिव नहीं बोलना। कई बार क्या होता है, ये भी वजह होती है, मतलब कि जैसे मान लीजिए मैंने किसी के बारे में किसी को बात की है ना, जब मैं उससे बात कर रही हूँ जिसके बारे में मैंने बात की थी, तो मुझे ना डर लग रहा है, घबराहट हो रही है, मैं नर्वस हो रही हूँ, कहीं इसको बात तो नहीं पता चल गई, कहीं उसने इसको बता तो नहीं दिया, अब ये क्या बोलेगा या क्या बोलेगी, मतलब ये चीज़ पता लग गई अगर इसको तो क्या होगा, तो एक अलग सा ही डर बैठ जाता है। तो ये चीज़ भी नहीं होनी चाहिए। मतलब हम जब बोले, ज़रूरी है क्या किसी की बुराइयां चुगलियां, हम दूसरों की अच्छाइयाँ नहीं देख सकते?
तो ये चीज़ बहुत नेगेटिव इम्पैक्ट क्रिएट करती है और इस चीज़ से हमें बचना ही चाहिए। मतलब नो नेगेटिव टॉक, नो बुराई, नो चुगली, ये चीज़ का ध्यान रखना है। आप कम बोलो ना, पर जब बोलो काम का बोलो। देखिए बिल्कुल सीधी सी बात है, बिल्कुल सीधी सी बात है, हमारी ज़िंदगी में तब तक कुछ नहीं बदलेगा जब तक हम खुद को ही नहीं बदलेंगे। और अगर हम अपने डर का ही सामना नहीं कर सकते तो तो हम लाइफ में कुछ भी नहीं कर सकते। आपको पता है अगर अंधकार से लड़ने का कोई संकल्प कर लेता है ना, तो एक जुगनू भी, एक जुगनू भी अंधकार को हर लेता है। तो कीजिए ना, आप भी ठान लीजिए ना कि मैंने ये जो डर, फालतू का डर बिठा रखा है, मैंने इससे बाहर निकलना है, मैंने नहीं डरना वरना कुछ, और मैंने बहुत अच्छे से बात करनी है, इसके लिए मुझे जितनी मेहनत करनी पड़े मैं करूँगा या मैं करूँगी। बहुत ज़रूरी है आपकी एक अच्छी ज़िंदगी के लिए ये चीज़ जाननी, समझनी और अप्लाई करनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वैसे आप बताएं, आप क्या सोचते हैं इस बारे में? आपके कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। और हाँ, अगर आपने मेरा ये यूट्यूब वाला चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, और इसमें ये जो एक बेल का बटन है ना, ये भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी जैसे मैं कोई वीडियो अपलोड करती हूँ आपके पास नोटिफिकेशन या मैसेज आ जाए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, आपको लग रहा है कि हाँ किसी और के काम भी आ सकती है, तो प्लीज़ आप इसको शेयर भी ज़रूर कर लीजिएगा। ठीक, बाय।